नमस्ते, मैं स्वागत है आपका अपने चैनल स्टडी विद प्रदीप पे। दोस्तों, जैसा कि भारतीय इतिहास जानने के लिए हमारे पास कम से कम तीन साधन होने चाहिए। तो उसमें सबसे बड़ा साधन क्या होता है कि हमें भारतीय इतिहास जानने के लिए साहित्यिक स्रोत होने चाहिए, पुरातात्विक स्रोत होने चाहिए, जबकि कुछ धर्म ग्रंथों पर भी आधारित चीज़ें होती हैं। तो यहाँ पे हम देखेंगे भारत के इतिहास को इस सुविधा के हिसाब से, पढ़ने की सुविधा के हिसाब से तीन भागों में बांट दिया गया है। प्राचीन भारतीय इतिहास, मध्यकालीन भारतीय इतिहास और आधुनिक भारतीय इतिहास। जैसा कि आप सबको पता है कि ये पहला वीडियो होगा इतिहास का और इस वीडियो में हम शुरुआत करेंगे एकदम शुरू से और यहाँ पे हम जानेंगे इतिहास पढ़ने के स्रोत क्या होते हैं, कैसे कैसे इतिहास को पढ़ा जाता है और उसके कैसे कैसे साक्ष्य आते हैं। तो इन सारी विषयों में हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे आज प्राचीन भारतीय इतिहास की। तो प्राचीन भारतीय इतिहास के महत्व के बारे में बात करेंगे और उसके विषय में देखेंगे। तो पहले सबसे पहले क्या था, भूत भूतकाल। अच्छा, इतिहास किसे कहते हैं? भूतकाल में जो चीज़ें घटित हो चुकी हैं उन्हीं चीज़ों के साक्ष्य को जान करके हमें वर्तमान और भविष्य के बारे में विचार करना क्या कहलाता है? इतिहास कहलाता है। अब वर्तमान के दृष्टिकोण से अगर देखेंगे तो वर्तमान के दृष्टिकोण से भी इतिहास को देखा जाता है। जब वर्तमान के दृष्टिकोण से देखेंगे इतिहास को तो उसमें आपको पता चलेगा कि जो शासक ऐसे रहे हैं जो धर्मनिरपेक्ष शासक शासक थे, धर्मनिरपेक्ष शासकों से क्या हुआ है कि देश का विकास बहुत तेज़ी से हुआ है। जैसे उदाहरण के रूप में आप अशोक को ले लें, चंद्रगुप्त को ले लें, हर्ष को ले लें, तो ये सब कैसे शासक थे? धर्मनिरपेक्ष शासक थे, अपने धर्म को किसी पे थोपते नहीं थे। अशोक का आप देखेंगे वर्णन किसमें मिल जाएगा? बौद्ध धर्म में मिल जाएगा, जबकि हिंदू धर्म से थे। तो उन्होंने हर धर्म को प्रश्रय दिया, हर्ष भी उसी तरह से, समुद्रगुप्त भी। तो इनमें क्या हुआ कि देश का विकास बहुत तेज़ी से हुआ। जबकि जब कोई देश अपने यहाँ एक धर्म को थोपने की कोशिश करता है तो वहाँ का विकास नैतिकता रूप से उतना प्रबल नहीं हो पाता। जैसे मैंने एक वीडियो में आपसे बताया था कि एक हिंदू राष्ट्र होकर के नेपाल का भी उतना विकास नहीं हो पाया है जितना होना चाहिए, जबकि वहीं पे एक मुस्लिम राष्ट्र होकर के बांग्लादेश देख लीजिए और पाकिस्तान देख लीजिए तो अपने में ही कट मर रहे हैं, तो इनका इनका भी विकास नहीं हो पाया। और भारत एक जो कि मिश्रित सभ्यता का देश है, यहाँ पे सबका विकास हो रहा है, हर धर्म का और हर जाति का। तो कहीं ना कहीं इतिहास हमें बताता है कि हमें राजा जो होना चाहिए हमारा वो धर्मनिरपेक्ष होना चाहिए। उसीलिए भारत का जो संविधान है वो कैसा है? धर्मनिरपेक्ष संविधान है। यहाँ पे किसी धर्म को सारे धर्म की महत्ता है, किसी धर्म को स्पेशली या राज्य धर्म नहीं माना गया है। उसके बाद बात कर लेंगे आज इतिहास जानने के साधन कौन कौन से होते हैं, कैसे हम इतिहास को जानेंगे और कैसे पढ़ेंगे। आपके सामने कुछ दिखाई पड़ रहा है, उसमें सारी चीज़ें लिखी गई हैं। थोड़ा सा इसको जूम करेंगे तो आपको दिखाई पड़ेगा, लेकिन अभी एक सेकंड रुक जाइए, फिर जूम कर रहे हैं। तो भारत प्राचीन भारतीय इतिहास जानने के हमारे पास दो स्रोत निहित हैं। पहला स्रोत होता है साहित्यिक स्रोत और जबकि दूसरा स्रोत क्या होता है? पुरातात्विक स्रोत। आपको सामने दिख रहा होगा। पहला स्रोत क्या है? साहित्यिक स्रोत और दूसरा स्रोत क्या है? पुरातात्विक स्रोत। जैसा कि आप समझ रहे हैं साहित्यिक स्रोत जो होता है, साहित्यिक स्रोत में साहित्य से संबंधित चीज़ें आती हैं। अब साहित्य किस तरह के हो सकते हैं? साहित्य यह हो सकता है धार्मिक ग्रंथों पर, धर्म पे आधारित साहित्य हो सकता है, या धर्मनिरपेक्ष साहित्य हो सकता है जिसमें किसी धर्म से कोई बहुत मानता ना हो, या तो कुछ हमारे देश में विदेशी आते हैं तो वो अपना कुछ साहित्य की कृतियाँ लिख करके चले जाते हैं। तो इस तरह से साहित्यिक स्रोत हो जाते हैं। अब धार्मिक स्रोत की अगर बात करें, एक तरफ का देखते चलते हैं फिर सबको देख लेंगे एक बार। धार्मिक ग्रंथ की बात करें तो धार्मिक ग्रंथ स्रोत में आपको तीन स्रोत मिलेंगे। पहला स्रोत भारत के इतिहास को जानने के लिए सबसे बड़ा स्रोत क्या मिलेगा? ब्राह्मण साहित्य। ब्राह्मण साहित्य के अंदर आप देखेंगे तो इसमें वेद आएंगे, वेदांग आएंगे, उपनिषद आएंगे, ठीक है, अरण्य आएंगे। तो इन सारी चीज़ें किस में आएंगे? उपनिषद आएंगे, स्मृतियाँ आएंगी, पुराण आएंगे। तो ये सब किस में आएंगे? ब्राह्मण साहित्य में या सनातन धर्म परंपरा में आएंगे। जबकि वहीं पे हम बात करेंगे दूसरा भारत का छठी शताब्दी ईसा पूर्व में महावीर एक धर्म की उत्पत्ति होती है, जिस धर्म को क्या कहते हैं? बौद्ध धर्म, और फिर जैन धर्म। तो जैन धर्म के कुछ साहित्य होंगे, कुछ बौद्ध धर्म के साहित्य होंगे, तो वहाँ से भी कुछ हमें इतिहास में ज्ञान के स्रोत प्राप्त होते हैं। तो इस तरह से हमको तीन साहित्यिक मिल जाती हैं, एक ब्राह्मण साहित्य से, एक बौद्ध साहित्य से और एक जैन साहित्य से। हालांकि यहाँ सबको एक साथ लिखा गया है, ब्राह्मण साहित्य, जैन साहित्य और बौद्ध साहित्य, तो हमको वहीं से हम देख लेंगे। तो यहाँ पे तीनों को देखेंगे अभी बारी बारी से। अब सबसे पहले हम बात करेंगे वेद की। ब्राह्मण साहित्य में पहला कौन है? वेद है। तो वेद की अगर बात करेंगे तो वेद क्या होते हैं, वेद की संख्या कितनी है? पहले तो प्रश्न यहीं से साधारण एकदम फ्रंट से बन जाता है कि वेदों की संख्या कितनी है। तो वेदों की संख्या होती है चार। आप जानते हैं वेदों की संख्या कितनी होती है? चार, जिनमें सबसे प्राचीन वेद किसको माना जाता है? ऋग्वेद को, और यह वैदिक युग माना जाता है। ऋग्वेद के बाद और सारे तीन वेद और होते हैं जिन्हें क्या कहते हैं? सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। भारत चार वेद होते हैं। वेदों की संख्या कितनी होती है? चार होती है। चार वेदों में अगर हम बात करें तो चार वेदों में आप देखेंगे कि एक पहला वेद क्या हो जाता है? ऋग्वेद, और उसके बाद जो वेद होते हैं उन वेदों की संख्या क्या हो जाती है? अलग अलग नाम से जाने जाते हैं, जिसमें सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद कहते हैं। तो वेदों की संख्या कितनी है? चार। और उसके बाद दूसरी बात कर लेते हैं, अब किसकी बात करेंगे? ब्राह्मण की। तो ब्राह्मण साहित्य किसे कहते हैं? ब्राह्मण साहित्य यज्ञ एवं कर्मकांडों के विधान को समझने के लिए, जैसे ब्राह्मण लोग क्या करते थे, यज्ञ करते थे, कर्मकांड करते थे, तो इन सारी कर्मकांडों को समझने के लिए और यज्ञ को समझने के लिए जो साहित्य की रचना की गई उन्हीं साहित्य को हम क्या कहते हैं? ब्राह्मण साहित्य कहते हैं। ब्राह्मण साहित्य में मुख्य रूप से आप देखेंगे ऐतरेय है, शतपथ ब्राह्मण है, पंचविश ब्राह्मण है, गोपथ ब्राह्मण है। तो ये ब्राह्मण साहित्य की कुछ रचनाएं होती हैं जिनमें अलग अलग राज्य के जो सोलह जनपद थे तो उसमें अलग अलग राज्य के इतिहासों के माध्यम इतिहासों की जानकारी और वहाँ के घटनाक्रम की जानकारी मिलती है किसमें? ब्राह्मण साहित्य में। क्योंकि कोई भी साहित्य एक वर्ग विशेष, जात विशेष या एक कह लीजिए आपकी क्षेत्र विशेष के आधार पर ही लिखी जाती है। कोई साहित्य पूरे विश्वव्यापी साहित्य नहीं है। ये ब्राह्मण साहित्य है तो एक राज्य के इतिहास के बारे में वहाँ पर से सुविधाएँ मिल जाती हैं, अध्ययन करने की सुविधाएँ मिल जाती हैं। बात करते हैं तीसरा, जो कि यहाँ लिखा नहीं गया, लेकिन तीसरा बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जिसे कहते हैं अरण्य। तो अरण्य भी आता है हिंदू साहित्य में। अरण्य की बात अगर कर लें तो अरण्य क्या होते हैं? ऐसे ग्रंथों को कहा जाता है जो जिनका अध्ययन कहाँ किया जाता है? अरण्य मतलब होता है वन वन, कानन, विपिन, अटवी, ये सब किसकी पर्यायवाची है? जंगल की। तो कह रहा है कि अरण्य साहित्य वे साहित्य होते हैं जिसका अध्ययन कहाँ किया जाता है? वन में किया जा सकता है। तो वन में जिसके अध्ययन किया जाता है वहाँ पे गुरुजी पढ़ाते हैं, शिष्य पढ़ते हैं। तो इस तरह से जो चीज़ें होती हैं उन्हें अरण्य साहित्य कहते हैं। अरण्य साहित्य से भी बहुत सारे स्रोत मिल जाते हैं, दार्शनिक विचार मिल जाते हैं, वहाँ से दर्शन मिल जाते हैं, जो दर्शन भारत की सभ्यता संस्कृति के विषय में अध्ययन कराएँगे। जैसे प्रमुख अरण्य साहित्य हैं ऐतरेय आरण्य, संख्यायन आरण्य, तैत्तिरीय आरण्य, मैत्रेय आरण्य। तो ऐसे अरण्य साहित्य बहुत सारे उपलब्ध होते हैं। अब अगला बात कर लेंगे किसकी? उपनिषद। उपनिषद का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? समीप बैठना, अर्थात शिष्य गुरु का समीप बैठ करके ज्ञान प्राप्त करता है। उपनिषद का मतलब होता है समीप बैठना, तो गुरु के समीप बैठ करके शिष्य क्या काम करता है? ज्ञान की प्राप्ति करता है। तो इसे क्या कहते हैं? अरण्य साहित्य कहते हैं। हम उपनिषद की बात कर रहे हैं। उपनिषद का अर्थ होता है कि गुरु शिष्य के समीप बैठना। तो जो शिष्य होता है गुरु के समीप बैठ करके शिक्षा प्राप्त करता है, ज्ञान की प्राप्ति करता है। ऐसी स्थिति को हम क्या कहते हैं? उपनिषद कहते हैं, जो यहाँ पे पढ़ाया जाता है। उपनिषदों में प्रमुख कौन है? बृहदारण्य उपनिषद है और छंदोक उपनिषद है। दो उपनिषद प्रमुख हैं, बृहदारण्य उपनिषद और छंदोक उपनिषद। तो ये दो प्रमुख उपनिषद हैं। उसके बाद बात कर लेंगे किसकी? वेदांग की। वेदांग जैसा कि आप जानते हैं कि उसमें दो शब्द लिखा हुआ है, वेद धन अंग। वेद धन अंग से मिलकर के क्या बन गया? वेदांग बन गया। तो वेदांग की अगर बात करेंगे, वेदांग के तत्कालीन समाज एवं धर्म पर विस्तृत प्रभाव पड़ता है। वेदांग जो होता है वो जैसे वेद जो लिखे गए थे, ये क्या थे? देववाणी संस्कृत में लिखे गए थे। वेदांग क्या होगी? लौकिक संस्कृत में लिखी गई, जिसे हर व्यक्ति विशेष समाज सबको लोग उसको जान सकते थे, पढ़ सकते थे। वेदांगों की संख्या कुल कितनी हो गई थी? छह वेदांग हो गए थे, जिसमें पहला वेदांग था शिक्षा। एक सेकंड लिखिएगा, पहला वेदांग क्या था? शिक्षा। दूसरा वेदांग क्या था? शिक्षा के बाद आ जाएगा आपका कल्प। दूसरा वेदांग क्या है? कल्प। याद रख ले लीजिए, ये बहुत जरूरी होता है कल्प। फिर उसके बाद क्या है? व्याकरण है।
और व्याकरण है। व्याकरण के बाद आप जानते हैं क्या है, निरुक्त है, छंद है और ज्योतिष है। निरुक्त है, छंद है और ज्योतिष है। इसमें साफ लिखते नहीं बन रहा है तो आप सुन लीजिए, निरुक्त है, छंद है और ज्योतिष है। शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद और ज्योतिष, तो ये छह वेदांग पाए जाते हैं। वेदांग की बात बात करेंगे महाकाव्य की। महाकाव्य आप जानते हैं महाकाव्यों की संख्या कितनी है, दो महाकाव्य हैं। एक महाकाव्य रामायण महाकाव्य कहलाता है, जबकि दूसरा महाकाव्य क्या कहलाता है, महाभारत महाकाव्य महाकाव्य कहलाता है। तो आपसे सीधे सीधे फ्रंट से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि महा महाकाव्यों की संख्या कितनी है, तो महाकाव्यों की संख्या दो है, रामायण और महाभारत। आप जानते हैं रामायण के रचयिता कौन है, महाकवि वाल्मीकि हैं और रामचरितमानस के तुलसीदास जी हैं। रामायण के रचयिता महाकवि कौन है, वाल्मीकि जी हैं, जबकि रामचरितमानस के रचयिता कौन है, तुलसीदास हैं। और महाभारत के रचयिता मुनि व्यास जी को माना जाता है। तो ए हो गए महाभारत। अब उसके बाद बात किसकी करेंगे, जैन साहित्य और बौद्ध साहित्य की। यहाँ पे सामने लिखा गया है जैन साहित्य और बौद्ध साहित्य। तो बौद्ध साहित्य की पहले बात चर्चा कर लेते हैं। बौद्ध साहित्य क्या था, ब्राह्मण, अच्छा बौद्ध धर्म की उत्पत्ति क्यों होती, ब्राह्मण धर्म में कुछ कुरीतियाँ आ जाती हैं, उन्हीं कुरीतियों को रौदते हुए बौद्ध धर्म की उत्पत्ति होती है। महात्मा बुद्ध बौद्ध धर्म की उत्पत्ति करते हैं, जिसमें ब्राह्मण धर्म की बहुत सारी बुराइयों को मिटाने की कोशिश की जाती है। यह भी एक ब्राह्मण साहित्य से ही निकल रहा होगा ग्रंथ होता है। लेकिन इसमें सबसे बड़ी चीज़ क्या होती है, पिटक। इसमें तीन पिटक पाए जाते हैं, जिन्हें विनय पिटक, सूत्र पिटक और अभिधम्म पिटक कहते हैं। बौद्ध धर्म के तीन पिटक पाए जाते हैं, जिन्हें क्या कहते हैं, विनय पिटक, सूत्र पिटक और अभिधम्म पिटक कहा जाता है। और आप जानते हैं कि बौद्ध धर्म की सारी कहानियाँ किसमें, या बौद्ध धर्म के सारी कहानियाँ, इतिहास, बुद्ध जी के पूर्व जन्म की कहानियाँ, कथाएँ किसमें निहित हैं, जातक में निहित हैं। तो बौद्ध धर्म की एक पुस्तक है जिसका नाम क्या है, जातक। जातक के अंदर भी बहुत सारे बौद्ध धर्म से रिलेटेड सब चीज़ें मिल जाती हैं। उसके बाद बात कर लेंगे जैन धर्म की। तो जैन धर्म की अगर बात कर लें, अच्छा बौद्ध धर्म की कुछ अन्य पुस्तकें भी आप जैसे नाम जानते होंगे, दीप वंश है, महावंश है, बुद्ध चरित्र है, ललित विस्तार है, दिव्य वदान है। तो इन सारी पुस्तकों के अलग-अलग नाम होते हैं। तो ये सारी बौद्ध धर्म से संबंधित ग्रंथ हैं और इन ग्रंथों का अपने बौद्ध धर्म में अपना स्थान होता है। अब बात कर लेते हैं उसी में लगा हुआ, देखिए जैन धर्म और बौद्ध धर्म दोनों लिखा गया, तो उसी में लगे हुए बौद्ध धर्म की बात, जैन धर्म की बात कर लें। जैन धर्म क्या होता है, जैन धर्म में आप जानते हैं जैन धर्म की स्थापना किसने की थी, तो जैन धर्म की स्थापना ऋषभदेव ने की थी। अब जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे, ये भी आपसे प्रश्न पूछा जाता है। तो चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे, महावीर स्वामी थे। तो इसी तरह से जैन धर्म में भी बहुत सारे स्रोत मिल जाते हैं। जो स्रोत मिलते हैं जैन धर्म के, उन स्रोतों की बात कर लेते हैं। कौन कौन से स्रोत मिल सकते हैं जैन धर्म से, बताइए।
जैन धर्म में जैसे भद्रबाहु चरित्र है, परिशिष्ट है, कथा शोक है, तो ये सब चीज़ें ग्रंथ कहाँ से मिलते हैं? जैन धर्म से मिल जाते हैं। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कौन है? भद्रबाहु चरित्र है। तो यह जैन धर्म के स्रोत हैं जहाँ से इतिहास के विषय में बहुत सारी जानकारियाँ निर्मित होती हैं। तो ये सब कैसे थे? धार्मिक ग्रंथ हैं। अब बात कर लेते हैं किसकी? धर्मनिरपेक्ष ग्रंथ की। धर्मनिरपेक्ष ग्रंथ की बात करेंगे, सबसे पहले नाम आ जाता है किसका? अर्थशास्त्र का। उसके बाद मुद्रा राक्षस है, पृथ्वीराज रासो है, हर्षचरित्र है, महाभाष्य है और राजतरंगिणी है। तो इन सारी पुस्तकों में जो होती हैं, इतिहास है, ग्रंथ है, अर्थशास्त्र है, इन सब की चर्चा की गई है, ना कि किसी धर्म की, किसी वेद की, किसी पुराण की ऐसी कोई चर्चा नहीं की गई। हालांकि इनसे बहुत सारे इतिहास के स्रोत हमको प्राप्त होते हैं। अब सबसे पहले बात कर लेते हैं राजतरंगिणी, जो कि पहले लिखा गया है, हालांकि इसका क्रम बाद में आता है, लेकिन राजतरंगिणी की पहले बात कर ही लेते हैं। राजतरंगिणी एक का रचनाकार कौन है? कल्हण है। राजतरंगिणी यहाँ पर लिखा गया है, राजतरंगिणी का रचनाकार कौन है? कल्हण है। कल्हण द्वारा राजतरंगिणी की रचना की गई। तो पुस्तक यहीं से पूछ लिया जाता है कि राजतरंगिणी की रचनाकार कौन है, तो आप याद रखिएगा ये किसके रचनाकार कौन है? कल्हण है। और इसने अपने ग्रंथ में कश्मीर के इतिहास के बारे में विस्तृत जानकारियां दी हैं। यानी राजतरंगिणी में किस राजतरंगिणी में किसका इतिहास लिखा गया? तो राजतरंगिणी में कहाँ का कश्मीर के इतिहास के बारे में विस्तृत जानकारियां प्राप्त होती हैं। आप जानते हैं कि अर्थशास्त्र की रचना किसने की है? तो आप इसको अच्छी तरह से जानते हैं। अर्थशास्त्र की रचना किसने की है? चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री कौन थे? चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री कौन थे बताइए? चाणक्य थे। तो चाणक्य जो थे उन्होंने अर्थशास्त्र की रचना की थी। चाणक्य और भी कई नाम से जाने जाते हैं, जैसे कौटिल्य नाम से जाना जाता है। तो चाणक्य ने किसका रचना की थी? अर्थशास्त्र की रचना की थी। और उसके बाद बात आ जाती है किसकी? मुद्रा राक्षस। तो मुद्रा राक्षस भी किसकी रचना है? विशाखा दत्त की रचना है। मुद्रा राक्षस किसकी रचना है? विशाखा दत्त की। पूछा जाता है क्वेश्चन, कई बार पूछा गया है। तो अगला, अगले की चर्चा करते हैं। अगली पुस्तक का नाम क्या है? पृथ्वीराज रासो। हमने हिंदी वाले वीडियो में आपको पूरी तरह से इसको बहुत विस्तृत अध्ययन में बताया था। तो पृथ्वीराज रासो आप जानते हैं किसने किया था? चंद्रबरदाई ने इसकी रचना की थी पृथ्वीराज रासो की। और उसके बाद अगले की बात कर लेते हैं तो हर्षचरित्र है। हर्षचरित्र की रचना किसने की थी? हर्षचरित्र की रचना सातवीं सदी में बाणभट्ट ने की थी। हर्षचरित्र की रचना किसने की थी? बाणभट्ट ने की थी। और उसके बाद महाभाष्य है, तो महाभाष्य की रचना, महाभाष्य में भी इतिहास के बहुत सारे स्रोत मिल जाते हैं। तो ये सारे इतिहास एक ऐसे ग्रंथ हैं, ये सब धर्मनिरपेक्ष ग्रंथ हैं। अब उसके बाद धर्मनिरपेक्ष ग्रंथ जब खत्म हो जाते हैं तो हमको पढ़ना है विदेशियों द्वारा, विदेशी यात्रियों का वृत्तांत। विदेशियों जब भारत में आते हैं तो कुछ न कुछ कार्य करके जाते हैं। जब कार्य करके जाते हैं तो उनसे कुछ न कुछ वहाँ पे छाप छूटी रहती है। देखिए, कोई कहीं जाएगा तो अपना वर्क करेगा, और वर्क करेगा तो उसके छाप अगर वो अच्छा काम करता है तो उसको बहुत दिनों तक याद किया जाता है। जैसे बहुत सारे विदेशी आए तो यहाँ पे उन्होंने बहुत सारे भारत के इतिहास के बारे में अध्ययन किया, बहुत सारे भारत के विषय में पुस्तकें लिखी।
तो उनका अध्ययन किया जाता है। सबसे पहले बात कर लेते हैं किसकी? यूनानियों की। यूनानियों के आक्रमण हुए तो यूनानी जब आए तो यहाँ पे कुछ न कुछ काम तो करेंगे ही। यूनानी लेखकों में सबसे पहले कौन आ जाता है? हेरोडोटस आ जाता है। और हेरोडोटस ने क्या किया था? भारतीय सीमा प्रांत में हकमी एक राज्य था, साम्राज्य था, उसके राजनीतिक संपर्क में आया और उसे के विषय में अध्ययन किया। उसके बाद कौन आ जाता है? अगला तो यूनानी के बाद चीनी आते हैं। चीनियों की बात कर लें तो चीनियों में अगर बात करेंगे, पहले यूनानियों को देख लें, सिकंदर के कुछ समय पश्चात कौन आया था? मेगास्थनीज आया था, तो उसने भी इंडिका नामक पुस्तक लिखी थी। उसके बाद टालमी आया था, टालमी भूगोल लिखा था, तो प्लेन, प्लेनी आया था तो वो नेचुरल हिस्ट्री लिखा था। तो इत्यादि पुस्तकें कहाँ से संबंधित हैं? यूनानियों से संबंधित हैं। फिर चीनी वृत्तांत की अगर बात कर लें, चीनी यात्रियों की बात कर लें, तो चीनी यात्रियों ने क्या लिखा था? सबसे पहले चीन से आने वाला चीन का प्रथम इतिहासकार कौन था? सुमाचीन था। तो सुमाचीन ने भारत पर प्रकाश डाला और भारत के विषय में लिखा। फाहियान भी आया था। फाहियान कहाँ का यात्री था? आप अगर लूसेंट में देखेंगे सब कुछ लिस्ट बना करके दिया हुआ है। फाहियान कहाँ का यात्री था? तो यह चीनी यात्री के रूप में 405 ईस्वी में गुप्त सम्राट चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के शासनकाल में भारत आया था। कब आया था यह? 405 ईस्वी में गुप्त सम्राट चंद्रगुप्त द्वितीय के विक्रमादित्य के शासनकाल में भारत आया था। जबकि हेनसांग छह सौ उनतीस ईस्वी में सम्राट हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। फाहियान और हेनसांग नामक चीनी यात्रियों के वृत्तांत से भी भारत के विषय में महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिलती हैं। इन्होंने अपनी जो रचना की तो उसमें बहुत सारे। अगला सबसे बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया कि कंगयूर और तंगयूर रचना किस लेखकों द्वारा की गई। कंगयूर और तंगयूर जो रचना है यह की गई है तिब्बती लेखकों द्वारा। तिब्बती लेखक कौन थे? तारानाथ थे। तो तारानाथ द्वारा भारत के इतिहास के बारे में स्टडी की गई है। तो उस स्टडी में सबसे ज़्यादा कौन मिलते हैं? कंगयूर और तंगयूर दो रचनाएं हैं और पूछा जाता किसने लिखा है तो तारानाथ ने लिखा है। उसके बाद मुस्लिम यात्रियों का भी भारत में मुस्लिम आक्रमण हुआ। तो मुस्लिम आक्रमण के बाद क्या आया? मुस्लिम यात्रियों का में सबसे पहले किसका नाम आ जाता है? अलबरूनी का आ जाता है। विशेष रूप से उल्लेखनीय है। क्यों उल्लेखनीय है? चूँकि उस समय भारत जो था एक दैविक वैदिक युग से क्रॉस किया था, तो संस्कृत भाषा यहाँ की परम भाषा होती थी और अलबरूनी एक ऐसा मुस्लिम आक्रमणकारी था या यात्री था जो भारत आया था, वह संस्कृत भी जानता था। तो अगर आपसे प्रश्न पूछता है कि संस्कृत जानने वाला मुसलमान जो भारत का यात्री था वो कौन था, तो आप किसको टिक करेंगे? अलबरूनी को करेंगे। उसने तहकीक एक हिंद की रचना की थी, तहकीक ए हिंद की रचना की थी, जिसमें उसने तत्कालीन भारत के जो भी भूगोल के विषय में जानकारियाँ विस्तृत थीं उन विस्तृत जानकारियों के वर्णन में अध्ययन किया और उसे भारत की भूगोल के रूप में यहाँ छोड़ करके गया, जिसे तहकीक ए हिंद कहते हैं। और यह एक मुसलमान यात्री द्वारा लिखा गया जो कि अलबरूनी था और वह संस्कृत भी जानता था, संस्कृत के बारे में उसने लिखा था।
तो ये पहला स्रोत है, साहित्यिक स्रोत है। इस स्रोत से हमें बहुत सारे इतिहास के प्रमाण प्रवाह होते हैं। अब हम बात कर लेंगे किसका? पुरातात्विक स्रोत। पुरातात्विक स्रोत के बारे में अगर हम बात करेंगे तो ये ज़्यादा प्रमाणित माने जाते हैं। पुरातात्विक स्रोत जो होते हैं, साहित्यिक स्रोतों से ज़्यादा प्रमाणित माने जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे किसी कवि की कल्पना नहीं होती। जैसे क्या होता है कि कोई कवि लिखता है तो बढ़ा चढ़ा के लिख देता है या उसको घटा के लिख देता है, अपने हिसाब से कल्पना करके लिखता है। लेकिन पुरातात्विक स्रोत में ऐसी कोई कल्पना की चीज़ें नहीं होती हैं। तो पुरातात्विक स्रोत कहीं ना कहीं साहित्यिक स्रोत से प्रबल होता है। तो अगर आपसे पूछा जाता है कि कौन सा साहित्यिक स्रोत ज़्यादा प्रबल है या पुरातात्विक स्रोत ज़्यादा प्रबल है, तो आप पुरातात्विक स्रोत पर टिक करेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं किसकी? अभिलेख की। अभिलेख क्या होते हैं? प्राचीन भारतीय इतिहास पर प्रकाश डाले, डालने वाले स्रोत में सर्वाधिक महत्वपूर्ण प्रमाणित स्रोत क्या है? अभिलेख है। अभिलेख क्या होते हैं? समकालीन होते थे। तो अभिलेखों की बात कर लेते हैं। इसके अतिरिक्त राज, इसमें तत्कालीन राजनीति और धार्मिक स्थिति पर विशेष प्रकाश डाला जाता है। अभिलेख जो लिखे जाते हैं उस अभिलेख में वहाँ की राजा के और वहाँ के सब कुछ धार्मिक धार्मिक स्थिति का विशेष रूप से प्रकाश डाला जाता है और उसी के बारे में लिखा जाता है, कुछ बढ़ा चढ़ा के ज़्यादा नहीं लिखा जाता है। अब दूसरी बात किसकी करेंगे? स्मारक की। तो प्राचीन भवन मूर्तियाँ जो बनाई जाती हैं इन्हें क्या कहते हैं? मंदिर हैं, स्तूप हैं, तो इन सब का निर्माण क्या कहलाता है? स्मारक कहलाता है। तो स्मारक के तौर पे ये सब चीज़ें पाई जाती हैं। जैसे जब खुदाई की जाती है, जैसे हड़प्पा मोहनजोदड़ो की सभ्यता मिली, सिंधु सभ्यता मिली, तो वहाँ पे कुछ न कुछ स्तूप, मंदिर इत्यादि चीज़ें का निर्माण होता है, कुछ न कुछ मिलते रहते हैं, साक्ष्य मिलते रहते हैं। उन्हीं साक्ष्य के आधार पे अब जो साक्ष्य मिलते हैं, ऐसा हो नहीं सकता कोई चीज़ रही होंगी तभी तो उसके साक्ष्य मिलते हैं, तो यह सत्य होते हैं और इसीलिए पुरातात्विक स्रोतों को ज़्यादा माना जाता है। यानी स्मारक भी भारतीय इतिहास के जानकारी का एक माध्यमिक स्रोत बन सकता है और होता भी है। अब बात करेंगे किसकी? मुद्राएं की। तो राजा, जितने राजा होते हैं वो सब मुद्राओं को छपाते हैं। तो जो मुद्राएं उनके यहाँ छपती हैं उन मुद्राओं के हिसाब से उनके राजनीतिक, धार्मिक और आर्थिक स्थिति का पता चल जाता है, उनकी कला संस्कृति का पता चल जाता है, मुद्राएं कैसी छपी हैं उस मुद्रा से उनके देश के विकास और उनके राज्य साम्राज्य के विस्तार के बारे में पता चल जाता है कि उनकी मुद्राएं कहाँ तक चलती थी, उन मुद्राओं का कितना प्रसार था, उन मुद्राओं में कैसे धार्मिक स्थिति रही होगी, राजनीतिक स्थिति क्या थी। तो मुद्राओं से कल बहुत सारे स्रोत प्राप्त हो जाते हैं। और अगला है कलाकृतियाँ। तो जो कला निर्मित की जाती हैं, चाहे स्थापत्य कला हो चाहे वो प्राचीन कला हो, उन सभी कलाओं को क्या कहते हैं, जैसे मिट्टी के बर्तन निर्मित हों या भवन निर्मित हों, तो इन सारी कलाओं को क्या कहते हैं, इन कलाओं से भी स्रोत मिल जाते हैं। और इस तरह से इतिहास के जितने स्रोत होते हैं उन स्रोतों का आज हम लोग अध्ययन कर लिए। कल हम लोग प्रवेश करेंगे सिंधु घाटी सभ्यता में, और सिंधु घाटी सभ्यता के बाद हम लोग तुरंत प्रवेश कर जाएंगे वैदिक युग में। यहाँ से सिर्फ लेखक और लेखक की किताबों का अध्ययन आता है। इसमें जितने क्वेश्चन बने हैं मैं क्वेश्चन का आपको पीडीएफ भी प्रदान करा दूंगा और एक नया वीडियो बना दूंगा।
तो आगे अगले चैप्टर वाइज हम चलते रहेंगे। सिंधु घाटी सभ्यता आएगी, फिर वैदिक युग आएगा। जैसे वैदिक युग जाएँगे तो वैदिक युग में आपको छठी शताब्दी ईसा पूर्व के वैदिक युग पढ़ने होंगे। तो वैदिक युग में आपको क्या मिलेगा? बौद्ध धर्म, जैन धर्म, तो मुस्लिम धर्म, उसके बाद तो यहाँ पे हम धीरे धीरे अध्ययन करते हुए आगे बढ़ जाएँगे और सारी चीज़ें क्लियर होती चली जाएँगी। तो ये पहला वीडियो था, कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएँ। नमस्कार।